हेलो गाइज मेरा नाम है केशव शर्म आप देख रहें टेक्समाइट यूट्यूब चैनल तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वालाओं कि आपको LG W30 लेना चाहिए या आपको Redmi Note 7 लेना चाहिए तो यहां पर मैं आपको उताने आपकी क्या requirement है उसके हिसाब से कौन सा phone लेना चाहिए और मैं होता तो मैं यहापर कौन सा phone लेता तो दोस्तों आपको आपको यह वीडियो पसंद अगर वीडियो पसंद आगी तो वीडियो को like करना चैनल को सिस्क्रेब करना वड़े को अपने फेंट के आशेर भी कर लेना कर लेते में जल्दी से स्टार्ट तो यहाँ पर LG ने कल अपने फोन लॉंच करे थे LG W10, NW30, NW30 Pro को यह कुछ टाइम बाद लॉंच करेगा तो यहाँ पर 3rd July को Amazon पर इसकी 1st sale आपको देखने को मिल जाएगी और वहीं आपको Redmi Note 7 तो ओपन sale में देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करें तो LG W30 आपको 9999 का देखने को मिलेगा 3GB 32GB वाला और वहीं आपको Redmi Note 7 भी सेम प्राइस पर देखने को मिलेगा यह HD Plus की display होगी aspect ratio आपको 1929 का देखने को मिलेगा इसकी display में खास बात आती है कि आप इसकी notch को customize कर सकते है यानि कि आप इसकी notch को U वाली notch बना सकते हैं V वाली notch बना सकते हैं और यहाँ तक कि आप इसको full bezel वाला phone भी बना सकते हैं तो यहाँ पर display में full HD Plus देखने को मिलती है Redmi Note 7 की तो यहाँ पर यह भाजी मार जाता है और यहाँ पर water drop notch देखने को मिलती है जो कि एक simple water drop notch है जो customize नहीं हो सकती तो यहाँ पर अगर display की बात करें तो Redmi Note 7 की अच्छी आपको देखने को मिलेगी display मेरे मुल से Redmi Note 7 Pro निकलने वाला होता है अगर मैं बोल भी दूँ हाई Redmi Note 7 Pro तो समझ जाना Redmi Note 7 ही है वो क्या बार बार चेंज करूँ वीडियो बेकार हो जाती है वरना यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर इसके कैमरे काफी अच्छी है बट फिर भी ट्रिपल कैमरे को होने की वज़े से नमपर्स ओफ कैमरे में तो आगे जाता है LG W30 एंड वाइट वगेरा पिक्चर लेनी आपको मतलब चोड़ी जिसमें थोड़ा ज्यादा चीज आप कवर कर सको तो उसमें भी LG W30 बाजी मार जाता है बट इसकी हाँ पर नाइट वाली फोटोग्रफी को भी काफी ज़्याद देख तरा गया LG W30 की तो शायद क्या पता कैमरे में LG W30 आगे हो Redmi Note 7 से बट कुछ कह नहीं सकते है शायद कह रहा हूं एथर तो कैमरे का भी मेरे को कुछ पता नहीं और थर्ड पोइंट की बात करता है LG W30 में आपको देखने को मिलता है स्टोक एंडोइड स्टोक एंडोइ यह इतना कुछ मज़ेदार भी नहीं है MIUI भी अच्छा है इसकंदर आपको इन बिल्ट ना स्क्रीन रिकोर्डिंग देखने को मिल जाती है जिसके अंदर आपके इंटरनल ओडियो रिकोर्ड हो सकते है अगर आप अपजी वगरा के गेमपले रिकोर्ड कर रहे हो तो आपक कुछ लैग वगरा भी नहीं होते बट लैग वगरा तो MIUI में कुछ खास नहीं होता कभी कबार हो जाए तो हो जाए बट ऐसा कुछ मैंने तो नोटिस करा नहीं लैग तो ऐसा कुछ लैग वगरा होता हो बैटर की बात करते हैं LG W30 के अंदर आपको 4000 mH की वैटर देखने को मिल जाएगी वहीं आपको Redmi Note 7 के अंदर 4000 mH की वैटर देखने को मिलेगी जो क्विक चार्जिंग 4.0 को सपोर्ट करती है यानि कि आपका फोन भी काफी जल्दी चार्ज हो जाएगा प्रोसेसर की बात करते है तो आपको LG W30 के अंदर आपको P22 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा Helio P22 वहीं आपको Redmi Note 7 के अंदर Snapdragon 660 देखने को मिलेगा जो की काफी जादा अच्छा है Helio P22 से तो और यह फोन आपको splash proof भी देखने को मिल जाएगा यानि कि बारिश फगर में अगर थोड़े से छीटे वीटे पड़ दया फोन के उपर तो ऐसी कोई दिक्कत वाल यह LG W30 के अंदर बटो आपको Redmi Note 7 के अंदर यह ऐसी कोई भी चीज देखने को नहीं मिलती यानि कि Notification LED Light आपको देखने को नहीं मिलती Redmi Note 7 के अंदर तो यह थोड़ी सी बेकार बात है इस जावजे से यह कुछ लोगों के लिए डिल जो लेकर भी हो सकता है वाई क्योंकि का काफी अच्छा फीचर होता है यान नोटिफिकेशन LED Light का तो काफी काम आती है यह चीज और hybrid sim upload आपको दोनों फोन में देखने को मिल जाएंगे 3.5 mm का jack भी दोनों फोन में मिलेगा face unlock और fingerprint और android by out of the box आपको दोनों फोन में मिल जाएगा तो यह था comparison अगर आपको एक all-rounder फोन लेना है तो आप जा सकते Redmi Note 7 की और बट अगर आपको एक camera वाला phone लेना जिसके अंदर आपको camera triple camera मिल जाए वाइड के लिए अलग camera मिल जाए स्टोक Android चाहिए LED notification लाइट चाहिए तो आप जा सकते आपको वाली गेम की फील नहीं है जो आपको Redmi Note 7 के अंदर मिलेगी तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए